हेलो गाइस एंड भैंसेस, मैं Suraj Kumar और आज मैं आप लोग को साउथ इंडियन की top three best and best movies suggest करने वाला हूं, जो कि एकदम दर्दनाक, इमोशनल, मैसेज से भरपूर और एक अलग ही लेवल की फिल्म है। एंड फिल्म से बड़ी तो इनकी सोच है यार, क्या सोचा है इन्होंने फिल्म बनाने से पहले। एंड इन तीनों फिल्मों को देखने के बाद आप इतना ही बोल दोगे कि सच में यार इंडियन सिनेमा में बहुत ही बड़ा तहलका है और बहुत ही बड़ी चीज है जो कि सबको देखनी चाहिए। एंड ये तीन फिल्म आपके लाइफ बदल देगी। तो आइए मैं आपको साउथ के तीन बेहतरीन फिल्में सजेस्ट करता हूं, जिसमें से तीसरे नंबर पे जो फिल्म है उस फिल्म का नाम है care of kancharapalem. ये एक तेलुगु फिल्म है। एंड सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म का बजट सिर्फ और सिर्फ 50 से 60 लाख था, सिर्फ और सिर्फ उतना ही। ऐसा लगता है कि कोई यूट्यूबर है अपना कैमरा लेके पंद्रह बीस हज़ार वाला कैमरा यूज़ कर रहा है एंड एक फिल्म बना दिया, वैसे आपको लगेगा, क्योंकि इस फिल्म में सारे चीज़ सिंपल लगते हैं, सारे चीज़। लेकिन इस फिल्म का स्टोरी, इस फिल्म का क्लाइमैक्स एंड इस फिल्म का थिंकिंग, ओ हो हो, I think it's unbelievable, unbelievable यार। एंड दूसरी खास बात आपको बता दूं कि इस फिल्म में 80 से ज्यादा नॉन एक्टर्स थे, 80 से ज्यादा। एंड उनकी एक्टिंग अगर आप देख लोगे ना तो आप बोलोगे कि यार इनकी एक्टिंग तो यार अर्जुन कपूर से भी करोड़ों गुना अच्छी है। मतलब इस हिसाब से Arjun Kapoor is equal to Salman Khan into hundred. <laughs> अबे मजाक कर रहा हूं, मैंने तो बुरा मानोगे, लेकिन नहीं यार, जिस हिसाब से इस फिल्म की स्टोरी चलती रहती है एंड जिस हिसाब से क्लाइमैक्स सेट किया गया है, आय हाय हाय, अगर उस हिसाब से सोचोगे तो आप एक ही चीज सोचोगे कि क्या स्क्रीन प्ले मैनेज किया है, एक नंबर यार, आउटस्टैंडिंग। एंड इस फिल्म को देखने के बाद शायद आप भगवान पे भरोसा ना करें या आपके ओपिनियन सबसे अलग रहे या आपका नजरिया अलग रहे इस फिल्म को देखने के लिए, बट एक चीज जरूर कहूंगा कि यार इस फिल्म की राइटिंग काफी डीप है, काफी डीप है। मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप लोग जाके ये फिल्म देखना। एंड एक घंटा तक तो समझना कि बस आप देखते रहो, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा आपको इस फिल्म को देखने के लिए। एंड ये फिल्म अवेलेबल है नेटफ्लिक्स पे और साथ ही साथ जियो सिनेमा पे भी अवेलेबल है, वो भी फ्री में। फ्री है भाई, तो जाओ देखो, मजा आ जाएगा। अब नंबर दो पे जो फिल्म है उस फिल्म का नाम है uyare स्टारिंग पार्वती। अब देखो ये फिल्म ऐसी फिल्म है ना ये, मतलब यार एक ही चीज बोलूंगा, मां कसम खाता हूं, कुछ कुछ सीन्स पे मैं दस दस मिनट रोया, क्योंकि इस फिल्म का जो कनेक्शन था, इस फिल्म में जो इमोशन था और इस फिल्म में जो टेक्निक्स था, जिस तरीके से ये फिल्म आपको मैसेज देना चाहती है, It was so great, so awesome that everyone should watch this masterpiece, brilliant film. हालांकि ये फिल्म बेस्ड है एसिड अटैक पे एंड बॉलीवुड में भी एक फिल्म आई थी जो कि बेस्ड है एसिड अटैक पे ही, जिसका नाम है Chhapaak. But Uyare is more emotional than Chhapaak, इतना ही समझ लो। एंड पार्वती का परफॉर्मेंस देख लोगे ना तो आप तो यार एक ही चीज़ बोलोगे कि यार पार्वती जी आप सुपरस्टार हो यार। The way she acted, the way she present herself in the movie is यार मतलब मैं इंग्लिश सीख गया यार उनका परफॉर्मेंस देख के, that was so fantastic. And कुछ कुछ सीन्स जो है इस फिल्म में, उस सीन्स में शब्द बहुत कम थे लेकिन इमोशंस इतना ज़्यादा था जो सच में आपको बहुत रुलाएगा। मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ ये फिल्म जाके देखना, जो कि अवेलेबल है नेटफ्लिक्स पे। सो नंबर वन पे साउथ की जो बेहतरीन फिल्म है उस फिल्म का नाम है अय्यर और बबीता की कहानी जेठा की जुबानी, सॉरी उस फिल्म का नाम है colour photo, starring Suhas and Chandni Chaudhary. Suhas वही एक्टर है जिनको आपने देखा रहेगा बहुत सारे साउथ फिल्मों में, वो लीड हीरो के फ्रेंड बने रहते हैं, सपोर्टिंग रोल में रहते हैं, आपने अक्सर देखा रहेगा उनको। लेकिन यहाँ पर वो एकदम लीड में आए हैं एंड ऐसा तूफानी परफॉर्मेंस लाए जिसको देखने के बाद आप हिल जाओगे, टोटली हिल जाओगे। एंड इस फिल्म की जो लव स्टोरी वो इतनी दर्दनाक है, इतनी इमोशनल है एंड इतनी यूनिक है। आई मीन मतलब स्टैंडिंग ओवेशन मिलना चाहिए इस फिल्म को, पहली बात तो ये। अब इस फिल्म की स्टोरी ऐसी रहती है कि जहाँ पर हीरो जो रहता है, जो एक्टर इस फिल्म में है, वो काफ़ी डार्क स्किन रहता है एंड हीरोइन जो रहती है वो काफ़ी खूबसूरत रहती है। अब आप लोग भी जानते हो कि बहुत जन ऐसे ही मजाक उड़ाते हैं जब कहीं देख लेते हैं ऐसी जोड़ी जहाँ पर लड़का अच्छा दिख रहा है एंड लड़की बेकार दिख रही है, जहाँ पर लड़की बेकार दिख रही है तो लड़का अच्छा दिख रहा है, तो सभी मजाक उड़ाते हैं। इनफैक्ट मैं भी मजाक उड़ाता हूँ, मैं भी पहले बहुत ऐसा मजाक उड़ाता था, शादियों में जाता था तो मैं भी बोलता था अरे देखो लड़का कितना काला है एंड लड़की कितनी गोरी है, कहीं आगे जाके इनका बच्चा जेबरा टाइप ना पैदा हो, ऐसा ऐसा मैं भी मजाक उड़ाता था। एंड कई बार आपने भी नोटिस किया रहेगा कि अगर लड़की स्कूटी से जाती रहेगी या अचानक गिर गई रहेगी तो कम से कम पचास से साठ जन आ जाएंगे मदद करने के लिए, अरे मैडम आपको क्या हुआ, कुछ हुआ क्या, कहीं लगा तो कि नहीं, ऐसा ऐसा क्या। फिर अगर नहीं भी लगा रहेगा वो ठीक भी रहेगा, नहीं नहीं मैडम चलो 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 मैं आपको ड्रॉप करके आता हूँ, आपको कोई टेंशन नहीं, मैं पूरा सपोर्ट करूँगा। लेकिन अगर कहीं लड़का स्कूटी से जा रहा है और वो गिर गया रहेगा ना, तो आप मानोगे नहीं, कान के नीचे तो पहला उसको टापले मारते हैं दस जन और बोलते हैं चूते जब गाड़ी चलाने आता नहीं तो झक माराने गाड़ी उड़ाता है, चल निकल इधर से गांडू साला, ऐसा होता है सोचो। बट इस फिल्म को देखने के बाद सबसे पहला एक ही चीज होगा, वो है कि आपका नजरिया बदल जाएगा। दूसरा चीज ये होगा कि आप सोचने पे मजबूर हो जाओगे कि ये south industry इतना हार्ड कैसे सोच लेते। And this film is completely hard hitting, इतना टफ है इसको देखना। आई मीन यार Outstanding, fantastic, super emotional, painful movie of the year, the best, best हम बेस्ट यार, इतना ही कहूंगा मैं। सो ओवरऑल color photo एक ऐसी बेहतरीन तेलुगु फिल्म है जो कि एकदम कम बजट में बनी है लेकिन मचांड बनी है। एंड ये फिल्म आपको कंप्लीटली रुलाएगी भी तो बहुत कुछ सिखाएगी भी, इतना याद रखना है। ये फिल्म अवेलेबल है आहा ऐप पे, प्लीज आप लोग जाके देखना, बहुत मजा आ जाएगा आप लोग को। एंड इस फिल्म को देख के मैं इतने ही कहूंगा कि देखो यार, ज़रूरी नहीं कि जिनकी सूरत अच्छी हो तो उनकी नीयत भी अच्छी हो, एंड ज़रूरी नहीं कि जिनकी सूरत बेकार हो तो उनकी नीयत भी बेकार हो। क्या पता कभी-कभी हम सामने वाले में अच्छा ही बुरा ही ढूंढ रहे हैं, तो क्यों ना हम खुद में ही झांक ले एक बार, कहीं हमारे विचार अच्छे हो जाए तो। एंड अभी मेरे इस रिव्यू को देख के बहुत जन कमेंट भी करेंगे एंड बोलेंगे कि Suraj Kumar ने सही कहा, देखो मैं तो ना आ, सूरत देख के प्यार नहीं करती, मैं दिल देख के प्यार करती हूँ। अबे रहने दो, अगर ऐसा रहता ना तो सबसे पहले तो अच्छे सूरत वाले ही डूब मर जाते थे। एनीवेज, ये रहा मेरा साउथ के तीन बेस्ट फिल्म का रिव्यू, एंड प्लीज आप लोग जाके ये देखना, मजा आ जाएगा। एंड आपसे मैं एक और बात करना चाहता हूँ। बहुत लोग बोलते हैं ना कि यार hollywood सिनेमा इज बेस्ट. मैं फिर पूछता हूँ कि आ, किसको देख के बोल रहे हो या किससे कंपेयर करके बोल रहे हो, तो बोलते हैं देखो ना बॉलीवुड में कैसे फिल्म आ रहे हैं एंड hollywood का फिल्म देखो। एक सेकेंड यार, आपको लगता है इंडियन सिनेमा में सिर्फ बॉलीवुड सिनेमा ही है जिससे आप कंपेयर कर सकते हो hollywood में? मैं तो बोलता हूँ कंपेयर करो भी मत, लेकिन एटलीस्ट आप hollywood तक पहुंचने से पहले क्यों ना आप इंडियन सिनेमा की सारे फिल्में देख ले। साउथ की ऐसी ऐसी फिल्म है जो बहुत कुछ डिजर्व करती है एंड मैं कसम खाता हूं कि मैं अच्छे अच्छे फिल्मों को आगे लाऊंगा वहां के, जो hollywood को भी टक्कर और टापली दे दे, इतना मैं बोल, जरूर बोलूंगा। इतनी बवाल फिल्में होती है यार जो रुला भी देती है, जिनका सिनेमेटिक लेवल देख लोगे ना हिल जाओगे, हिल जाओगे यार। मैं अभी भी बोलता हूँ, अगर वहां के लोगों को आप पांच करोड़ दे दोगे ना तो ऐसे तूफानी पिक्चर बना के दिखाएंगे, आप तो हैरान हो जाओगे। और यहाँ के लोगों को पांच करोड़ दे दोगे ना, सबसे पहले ये लोग गिनेंगे, ला भाई देखो कितना है ऐसा। प्लीज यार अभी भी अपना माइंडसेट चेंज करो एंड अच्छी अच्छी फिल्में देखना शुरू करो। एंड अगर आप लोग मेरे को सपोर्ट करोगे तो मैं ऐसे ही बहुत सारे फिल्मों का रिव्यू लाते रहूंगा जो कि डिजर्व करती है बहुत कुछ। So I need your support and video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ यार, शर्माते क्या हो यार, कर दीजिए यार। एंड INSTAGRAM पे भी फॉलो कीजिए एंड मेरे को मैसेज करके बताइए कि और भी कौन सी बेहतरीन फिल्म है जिसको मैं प्रमोट करना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।